Hello guys, welcome to my channel car Wali Baat। मेरा नाम है अंश। तो आज हम बात करेंगे Fuel Saving Tips, जिससे आप अपनी गाड़ी का जो है माइलेज बढ़ा सकते हो। डेली जब माइलेज बढ़ेगा तो आपके पैसे भी बचेंगे, क्योंकि आजकल के जो समय है, अब जो कोविड के बाद जो पिछले साल जो कोविड था अब फिर से आ रहा है, अब काफ़ी ज़्यादा केस आ रहे हैं, तो उसके चक्कर में जो है तेल के रेट बढ़ रहे हैं। अब कई जगह है वहाँ पेट्रोल हंड्रेड प्लस कूद चुका है, एक सौ दो, एक सौ तीन, पता नहीं राजस्थान साइड है कहाँ है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा पेट्रोल का प्राइस बढ़ रहा है और, और भी डीजल का भी थोड़ा बहुत बढ़ गया है। इसलिए आज हम बात करेंगे Fuel Saving Tips. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम फ्यूल सेविंग टिप नंबर वन। पहला है प्रॉपर गियर चेंजिंग। अब देखिए, अब जैसे कुछ ये सबसे अच्छा है, वैसे अगर आप माना जाए तो ये कॉमन भी है, क्योंकि अगर आप देखिए अब दूसरे, अब आपकी गाड़ी पहले गियर पे, आप पहले गियर पे ले गए, दूसरे गियर पे, अब आपको दूसरे गियर पे बीस की स्पीड, तीस की स्पीड, अगर आप तीस से ऊपर ले जाओगे तो जाहिर सी बात है आपकी गाड़ी की रेव भी बढ़ेगी, इंजन ज़्यादा घिसेगा। और वही बात है, टाइम पे नहीं करोगे तो रेव बढ़ जाएगी। अगर आप उसे तीसरे गियर पे नहीं लेके गए तो रेव बढ़ेगी, और रेव बढ़ने से ये होगा अब फ्यूल ज़्यादा खपेगा, कंबक्शन ज़्यादा होगा तो तेल भी ज़्यादा यूज़ होएगा। तो ये और तरीका है जिससे हम अपना फ्यूल, और जो इसमें है कि ज़्यादा अपनी गाड़ी को कि रेव हार्डर ना करे, इसलिए गा-, गाड़ी का जो गियर है उसे टाइम टू टाइम शिफ्ट करते रहे। ये सिंपल सी बात है। और इतना भी नहीं कि गाड़ी को बिल्कुल ही लो कर दो, मतलब हज़ार या नौ सौ आर पी एम से नीचे मत लेके जाना, और ना ही ज़्यादा ऊपर दो सौ, मतलब दो हज़ार, ढाई हज़ार, उससे ऊपर आर पी एम पे जाना भी बेकार है। तो ये थी हमारी सेविंग नंबर टिप। अब बात करते हैं दूसरी सेविंग टिप के बारे में। तो दूसरा है कोस्ट, मतलब एक टेक्निक है, मतलब जैसे कि अब आप ट्रैफिक पे हो, जैसे आगे ट्रैफिक है, आगे लाल बत्ती आने वाली है, सपोज आप सपोज कर लीजिए आगे लाल बत्ती आगे, अब आपकी गाड़ी पीछे, अब आपकी गाड़ी वह लाल बत्ती तरफ बढ़ रही है, तो अब आपको पहले ही दिख गया अभी गाड़ी, आप पहले बस ये गैस कर लीजिए, आप सोच लीजिए येलो बत्ती है तो पहले अगर लाल बत्ती तो एक काम की जैसे आपकी गाड़ी चल रही है, आप उसे न्यूट्रल पे कर दीजिए, क्लच से पैर हटा दीजिए, न्यूट्रल करने के बाद आप फिर ब्रेक ही यूज़ कीजिए। अब उससे यूँ है क्योंकि जो गाड़ी का जो क्लच है, हम जितनी बार क्लच दबाते हो उतनी बार फ्यूल लॉस होता है, इससे ज़्यादा टाइम तक क्लच का उसमें इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। हो सके तो आप कम से कम क्लच का इस्तेमाल करें, ये भी बहुत अच्छा तरीका है। तो बस तो जैसे अब आप ना ये गेस कर लीजिए, जैसे कि अगर आपको बस भाप लीजिए, अंदाज़ा लगा लीजिए कि गाड़ी आगे जाके मतलब रुक जाएगी तो मैं अभी से ही कर देता हूँ, जिससे आगे कोई प्रॉब्लम ना हो, मतलब मेरा तेल ना खर्च हो। तो ये भी बहुत अच्छा तरीका है। अब बात करते हैं टिप नंबर थ्री की, जो है टाइम टू टाइम सर्विस। ये बस नॉर्मल सी बात है, जैसे बहुत से लोग हैं उसे वो करते नहीं है, वैसे अपनी गाड़ी को जो है टाइम टू टाइम सर्विस करते रहे, जिससे आपकी गाड़ी की हेल्थ, मतलब गाड़ी का इंजन भी हेल्दी रहे, अच्छे से आपका माइलेज भी निकाले और ढंग से कंबक्शन भी हो तो अच्छी भी चलेगी आपकी गाड़ी। तो ये तो कॉमन बात है टाइम टू टाइम सर्विस कराने का। अब बात करते हैं हमारा टिप नंबर फोर, फोर जो है हमारा टायर प्रेशर। अब आप गाड़ी जो है, अब आप उसमें देखें टायर प्रेशर जो है वो मतलब जो कंपनी बताती है आप उतना ही रखने की कोशिश करें। गर्मी में आप एक आध पी एस I कम कर सकते हो, लेकिन आप सर्दियों में नॉर्मली रखें, क्योंकि गाड़ी का जो जो गाड़ी का टायर प्रेशर अगर वो कम होगा तो गाड़ी ज़्यादा मतलब पावर से आप लोड करोगे, वो ज़्यादा लोड मानेगी, तो वो वही ज़ाहिर सी बात है ज़्यादा पेट्रोल खर्च होएगा या फिर डीजल आपको जो भी मतलब ज़्यादा फ्यूल खर्च होएगा। तो ये भी है। और हो सके तो आप अपनी गाड़ी में नाइट्रोजन डाल डाल दीजिए, नाइट्रोजन का बहुत फ़ायदा रहता है। अब नाइट्रोजन का फ़ायदा ये है, अब देखिए वो एक आप सबको पता है नाइट्रोजन एक ठंडी ठंडी गैस होती है। अब आप उसे डालोगे तो आपके टायर कूल भी रहेंगे। अब ऑक्सीजन जो है वो गर्मियों में एक्सपेंड हो जाती है, वो एक्सपेंड होगी नॉर्मल रहेगी, आपकी गाड़ी काफ़ी अच्छे से चलेगी, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी। तो ये है, अगर आप टायर प्रेशर नॉर्मल रखें और हो सके तो आप उसमें नाइट्रोजन डलवा लीजिए, ज़्यादा नहीं बीस पच्चीस रुपये एक टायर के लेगा। अगर कहीं जगह अगर कम है जैसे कि पचास तक भी चला जाएगा रेट, लेकिन आप सोचिए आपकी गाड़ी का काफ़ी अच्छा माइलेज मिलेगा इसीलिए। अब चलिए बात करते हैं टिप नंबर फाइव की। टिप नंबर फाइव है कीप दी विंडो शट। मतलब आप अपनी जैसे कि अब आप गाड़ी है, अब आप गाड़ी चला रहे हो तो हो सके आप अपनी गाड़ी का शीशा बंद रखिए, वो स्पेशली आप हाईवे पे, हाईवे पे बिल्कुल शीशा मत खोल के चलाइएगा गाड़ी, कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि गाड़ी का वही बात है आपको ज़्यादा माइलेज नहीं मिलेगा। असल में होता क्या है, अब आपने शीशे खोल दिए, अब आप गाड़ी चला रहे हो, काफ़ी सही नॉर्मली चला रहे चला रहे हो, अब वो क्या होगा, हवा अंदर आएगी, हवा अंदर आएगी तो बैक मिरर से टकराएगी, वो क्या करेगी, वो पीछे की तरफ प्रेशर बना देगी। यही तो अब वो पीछे की तरफ प्रेशर बनाएगी तो वही बात है, अब जाहिर सी बात है फिर ज़्यादा पावर दोगे वही ज़्यादा तेल खपेगा आपका। तो ये इससे होता है। तो हमेशा हो सके तो आपके शीशे बंद रहने चाहिए, जिससे क्या होगा हवा कटेगी नहीं, वो मतलब यूँ की यूँ सीधा निकल जाएगी, एरोडायनेमिक्स सही काम करेंगे, जिससे हो जाएगा। तो चलिए बात करते हैं टिप नंबर सिक्स जो है हमारा एसी। मतलब आप हो सके आप अपनी गाड़ी के मतलब शीशे तो ऊपर हो गए, अब हो सके तो आप अपना एसी भी मतलब कम ही इस्तेमाल करें, फिर ना ही करें। अब आप कहेंगे कि कि आप ये क्या तरीका बता दिया भाई तूने, अब अब शीशे ना खोले, एसी भी ना चलाए, गर्मी में मारना। अब देखिए ऐसा है, ज़रूरी नहीं सर्दियों में तो आप ये चीज़ तो करेंगे ही करेंगे, सबको पता है। हीटर ना ही चलाए, बस ओनली नॉर्मली उस पर थोड़े गर्म कपड़े पहन लीजिए ज़्यादा ज़्यादा, और क्या होगा। तो हो सके तो आप अपनी गाड़ी जैसे आप चला रहे सब मौसम मॉडरेट है, अगर सपोज शाम का समय है, रात का या फिर सुबह सुबह का समय आप गाड़ी लेके गए हो तो मौसम मॉडरेट रहता है, तो हो सके आप शीशे ऊपर चढ़ाए रखिए। एसी अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत हो तो एक दो पे चला लीजिए। देखो ज़्यादा, क्योंकि आप ज़्यादा तेज़ एसी चलाओगे तो वही बात है, जितना ज़्यादा एसी चलाओगे उतना ही ज़्यादा आपका फ्यूल लॉस होएगा। अराउंड मेरे हिसाब से शायद फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट आपका फ्यूल लॉस होता ही होता है उससे। तो इसलिए आप सोचिए कि फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट कितना ज़्यादा हो गया, अब आप खुद सोचिए। तो देखिए यही बात है, आप आप एसी जितना हो सके उतना कम इस्तेमाल करें, जिससे क्या होगा अब आपकी गाड़ी काफ़ी अच्छा जो है माइलेज निकालनी चालू कर देगी। अब चलिए बात करते हैं टिप नंबर सेवन के बारे में, जो है फ्यूल टैंक। मतलब अब देखिए, अब कुछ लोग पता है क्या कर रहे हैं, अब आप खुद सोचिए, अब वो सोचे कि पेट्रोल के दाम कभी बढ़ सकते हैं, घट सकते हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, वो गाड़ी का अभी से ही फुल टैंक करा के रख, फुल करा के रख लेते हैं। अब जिससे क्या है, वो सोचते हैं कि आगे जाके जब पेट्रोल के रेट बढ़ेंगे तो वो ये जगह, ऐसा कुछ नहीं होता। अब आप खुद सोचिए, मैंने कहीं इंटरनेट पे ऐसे सर्च करा था, शायद पता नहीं रियलिटी है या नहीं, पर कह रहे हैं कि एक लीटर तेल एक किलो के बराबर होता है। जैसे ऑलमोस्ट एक किलोमीटर डेंसिटी ऊपर नीचे हो सकती है, पर ऑलमोस्ट एक किलो होता है। अब देखिए, अब सपोज़ आपकी गाड़ी का टैंक है सेवन थर्टी फाइव लीटर का, अब आपने उसे फुल करा दिया, देखो पैंतीस किलो बढ़ गया। अब जितना ज़्यादा वेट बढ़ेगा गाड़ी उतनी ज़्यादा पावर आप उसे दोगे चलाने के लिए, उतना ही आपका तेल फूकेगा। तो हो गई सिंपल सी बात। तो इसलिए आप हो सके तो बस उतना तेल डलवाइए। जैसे सपोज़ आपको जाना है यहाँ से पच्चीस किलोमीटर दूर, अब आप चले गए पच्चीस किलोमीटर दूर, पच्चीस किलोमीटर दूर आना है तो पाँच वो क्या कहते हैं पचास किलोमीटर हो गया। तो अब आप ट्राई कीजिए कि आप पचास किलोमीटर जो है वो आप यूँ भी नहीं कि आप बिल्कुल ही मतलब पचास किलोमीटर तो आप पचास किलोमीटर का तेल भरवाएंगे, ऐसा भी मत करना कि बिल्कुल गाड़ी ज़ीरो पे रहे, रिजर्व पे रहे, उससे भी जो आपकी गाड़ी में ज़्यादा से ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो देखिए अब आप हो सके अब जैसे पचास किलोमीटर तो आप उसमें ट्राई कीजिए आप साठ का भरवा लीजिए या पैंसठ का भरवा लीजिए, मतलब सिक्सटी से या सिक्सटी फाइव किलोमीटर का तेल भरवा लीजिए, जिससे क्या होगा पाँच से दस पन मतलब पाँच किलोमीटर से दस पंद्रह किलोमीटर को ऊपर का तेल रहेगा, जिससे आपको यूँ है कि आपको कहीं इमरजेंसी में जाना पड़ेगा तो उससे भी यूज़ रहेगा और प्लस आपकी गाड़ी का वज़न भी नहीं बढ़ेगा, माइलेज बरकरार रहेगा। अब चलती है बात करते हैं टिप नंबर एट की, जो है चेंजिंग फ्यूल पंप्स और प्रीमियम फ्यूल। देखिए अब आप पहले हम बात करते हैं प्रीमियम फ्यूल के बारे में। देखिए अब कुछ लोग अब कह दो हाई ग्रेड वाला तेल भरवा लेते हैं, जैसे ऑक्टेन नाइन्टी थ्री जो या फिर नाइन्टी वन स्पीड सेवेंटी एट या जो भी ऐसे आ रहे हैं मार्केट में अभी। अब ये अब आप खुद सोचिए, अब आप तेल भरवाओगे, अब ये तेल जो है ये प्रीमियम वाला, अब इसका प्राइस ज़्यादा होगा, तो जाहिर सी ये मेरा मानना है। वैसे क्या वैसे सच होता है माइलेज पर डायरेक्टली असर नहीं करते, इनडायरेक्टली असर करते, कई मतलब हल्का फुल्का माइलेज का फ़र्क आएगा, ज़्यादा फ़र्क मिलेगा भी नहीं। और आप फिर उसमें महंगा तेल और डलवाओगे तो थोड़ा आपको एक्सपेंसिव पड़ेगा, तो वही बेकार में है और आप पैसे लगाओगे उस पर। तो आप हो सके तो नॉर्मल तेल ही करिए बस। ये प्रीमियम फ्यूल वाला अगर आपको अगर आपकी इच्छा है तो आप करवाइए, नहीं तो वो तो आप ही की इच्छा है, उसमें मैं क्या कह सकता हूँ। और अपना फ्यूल पंप जो चेंजिंग करते रहिए, क्योंकि बहुत से फ्यूल पंप में जो है घपला कर देते हैं। अब जैसे कि कुछ में पानी भी पा जाता है फ्यूल पंप में, वो तेल के साथ साथ पानी भी डाल देते हैं। अब हमारे साथ हुआ था, हम एक जगह जा रहे थे, मैं वो जगह नहीं बताऊंगा किस शहर थे, जब वहाँ अपनी फैमिली मेम्बर से मिलने गए थे तो काफ़ी दूर था हमारे यहाँ से, ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर। जब हम उल्टा आ रहे थे तो हमने फ्यूल पंप पे गाड़ी भरवा ली। अब जहाँ हमने भरवाई उसने तेल डाल दिया, टैंक फुल करा लिया था हमने। फिर हम उल्टे आ गए घर पर। अब हम उल्टा आए, अब हमारी गाड़ी थोड़ा सा ओवर हीट करने लग गई, थोड़ी सी प्रॉब्लम आने लग गई, तो हम ले गए अपने मैकेनिक के पास। अब उन्होंने देख के ऐसे बोले कि आपकी गाड़ी इथेनॉल, मतलब जो मिट्टी का तेल होती है इथेनॉल, उससे चलती है। हमने कहा नहीं, उसे इसमें तो इथेनॉल डला हुआ है, यानी मिट्टी का तेल।
हमने कहा ये कैसे? उसने कहा घपला हो गया आपके साथ, मतलब वो घपला कर देते हैं, कहीं तेल की जगह पानी, इथेनॉल कुछ भी डाल देते हैं। तो इन सबसे अपना फ्यूल चेंज जो है टाइम टू टाइम चेंज करती रहिए। जैसे आपने दो बार इस पर भरवा लिया, दो बार अलग पे भरवा लिया, फिर इस पर भरवा लिया, फिर इस पर भरवा लिया, फिर आप उल्टे उसी पे रिपीट हो जाएगी पहले वाले पे। ऐसे मतलब एक साइकिल से चलाते रहिए, जिससे आपका फ़ायदा आएगा, आपका फ्यूल चेंज होता रहेगा। तो इससे ये भी पता चलेगा कि आपको कहाँ तेल में फ़र्क आ रहा है आपकी कौन सी जगह के। अब बात करते हैं टिप नंबर नाइन के बारे में। अब जो है वो है मतलब don't quick accelerate light foot. मतलब आप गाड़ी चला रहे हो तो आपको मतलब यूँ नहीं कि आप एक्सलेटर जो है आप वो एकदम से मतलब पूरी पावर में दे दोगे यूँ ही। अब गाड़ी चल मतलब आप अभी नहीं समझे। और जैसे सपोज़ कीजिए, अब आप देखिए गाड़ी है, अब जैसे ट्रैफिक पे खड़ी हो गई, वो ग्रीन सिग्नल वेट हो, जैसे ग्रीन सिग्नल हो गया आपने एकदम से मतलब पूरा एक्सलेट करके क्लच छोड़ दिया, एकदम से पूरी भगाते हुए लेके, यूँ मत कीजिए, हमेशा लाइट फुट कीजिए। आप बार बार उस पर मारोगे पंजा, एक तो एक्सलेटर जो है वो भी फ्री हो जाएगा, कभी ना कभी ऐसे ही करोगे तो थोड़ा ढीले ढीला होते होते बिल्कुल ही फ्री हो जाएगा। और प्लस आपकी गाड़ी वही बात है, अब आप ज़्यादा उस पर पावर दोगे तो गाड़ी ज़्यादा कंबक्शन करेगी, ज़्यादा तेल फूकेगा आपका, ज़्यादा पेट्रोल खर्च होएगा। अब बात करते हैं टिप नंबर टेन की। आपको थोड़ी सी अलग लग सकती है, पर ये सच बताऊँ मुझे तो सही लगी है। वो है आप कहीं भी जाओ उससे पहले प्लानिंग करो। मतलब जैसे कि अब गूगल मैप है, अब आप खुद सोचो कि गूगल मैप तो गलत बताता है, वैसे रियलिटी में बहुत से लोगों के साथ हुआ है गलत, उसके मी उसके चुटकुले भी बहुत बने हैं या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है मैंने भी बहुत देखे हैं, मुझे खुद अच्छे लगे <laughs> हंसी आती है। लेकिन अब आप देखिए, अब ज़रूरी नहीं आपको उसके अकॉर्डिंगली चलिए, आप बस उसे खोलिए, आप अपना जहाँ जाना है वो जगह भरिए, आप देखिए कि ट्रैफिक किस जगह है। बस ज़ाहिर सी बस जाहिर सी बात है वो जीपीएस आप यूज़ करोगे गूगल मैप का, तो बस उससे ये लोकेशन, तो उससे बस ये दिख जाता है कि आप जिस रास्ते पर जा रहे हो वो ट्रैफिक तो नहीं है, तो उससे आप दूसरा रास्ता पकड़ लीजिए। जब जहाँ ज़्यादा ट्रैफिक होगा तो वहीं ज़्यादा आपका तेल कंज्यूम होगा। तो ये भी मुझे लगता है फ्यूल सेविंग टिप है जो आपको यूज़ करनी चाहिए। और आजकल के ज़माने में तो सबके पास स्मार्टफोन है, आप अपनी गाड़ी में कहीं पे भी लगा सकते हैं, शीशे के पास लगा सकते हैं, जो हेडसअप डिस्प्ले की तरह एकदम से काम करेगा, जो सही है। या फिर आपकी गाड़ी में जीपीएस है लेकिन उसमें इतना बताएगा नहीं, तो गूगल मैप आपको सटीक बता देगा। और अगर आपके आजकल तो जितने भी ये नए इंफोटेनमेंट आ रहे हैं उसमें एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कार प्ले आ रहा है, तो उसमें आप आराम से अपना गूगल मैप डाउनलोड कर सकते हो और आराम से चला सकते हो, तो आपका ये भी बहुत अच्छा फ़ायदा रहेगा। अब बात करते हैं इलेवन, टिप नंबर इलेवन, और जो हमारे इस वीडियो की जो लास्ट टिप है, जो है अपनी गाड़ी में जो आजकल की जितनी भी गाड़ी उस सब में हाइब्रिड सिस्टम आ गया है। या अगर आपकी गाड़ी में हाइब्रिड सिस्टम नहीं है तो उसका भी मैं तरीका बता दूंगा। जब वो हाइब्रिड सिस्टम होता क्या है, जैसे हमारी के वी में है, इसमें है एक ई एस एस या फिर जो स्कॉर्पियो में सेम ही आता है वो माइक्रो हाइब्रिड, उसमें भी कह सकते हैं, इसमें भी कह ही सकते हैं। हमारी के के वी का टॉप एंड वेरिएंट है, इसमें आता है। तो असल में यूँ होता है जैसे कि आप अब गाड़ी है, अब आप ले गए ट्रैफिक, रेड लाइट आ गई, आपने गाड़ी मतलब रेड लाइट पे ले गए, आपकी गाड़ी, आपने गाड़ी रोक ली क्योंकि रेड लाइट आ चुकी है। अब जैसी गाड़ी को न्यूट्रल करोगे, गाड़ी का जो है इंजन बंद हो जाएगा, गाड़ी बैटरी पर चली जाएगी, जो गाड़ी की खुद की जो बैटरी उस पर चली जाएगी, जो छोटी सी बैटरी डलती है, मतलब यूँ नहीं कि बड़ी बैटरी है, छोटी बैटरी होती है उस पर चली जाएगी थोड़े टाइम के लिए, क्योंकि जो रेड लाइट है वो ज़्यादा से ज़्यादा बीस सेकंड, तीस सेकंड, एक सौ अस्सी सेकंड, दो सौ सेकंड, उससे ऊपर नहीं हो सकता कहीं। तो इतने टाइम पर बैटरी पे कि कोई इतना नुकसान नहीं होगा। अगर आपके पास ऐसा माइक्रो हाइब्रिड वाला फीचर नहीं है तो आप खुद भी कर सकते हो। जैसे कि अगर आप चला रहे हो गाड़ी, रेड लाइट आ गया, आपने रोक ली। तो क्या है, अब देखिए गाड़ी को हम जैसे स्टार्ट करते हैं ना, तो उसमें देखिए एक होता है चाबी लगाना, एक होता है नॉर्मल जिस पर इंफोटेनमेंट का कंट्रोल होएगा, एक होएगा इग्निशन मतलब गाड़ी के इंजन में बिजली जाएगी, और एक होता है जब वो घुमाते हो तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। तो आप उसे इग्निशन पे कर दीजिए या फिर इंफोटेनमेंट वाले में, जिससे क्या होगा, आपको गर्मी का महीना आपको एसी भी चलाना है तो आपकी गाड़ी बैटरी पे एसी आपको दे देगी सपोर्ट, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी तो Like Share ज़रूर कीजिएगा, अच्छा सा comment दे दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको मुझ पर कोई भी मतलब आपसे कोई भी इंक्वायरी या फिर आपको कुछ भी क्वेश्चन हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो at the rate car Wali Baat, link in the description. अगर आपको मुझसे कोई भी कोलैब करना हो, Business/Collaboration या जो भी आपको इंक्वायरी, तो आप मुझे मेरी जीमेल पे भी आप कर सकते हो। मुझे कॉन्टैक्ट, contact.carwalibaat@gmail.com, जिस पे आप मुझे पे कर सकते हो। मैं आपको जल्द से जल्द मेल का जवाब दे दूँगा। तो चलिए बाय।